Hello everyone, welcome और welcome back. तो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट Arshad Sharif को मार दिया गया है कीनिया में, क्योंकि ये पाकिस्तानी सरकार और आर्मी के खिलाफ कुछ सबूत थे इनके पास और वो इनको बेसिकली रिवील करने वाले थे। अब ये पूरा मैटर क्या है हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, but before that make sure you are subscribe to the channel and please like and share this video. ये है Arshad Sharif जिनको कि कीनिया पुलिस ने मार दिया है और कमाल की बात देखिए, इनका मर्डर करने के बाद यानी कि इनको शूट करने के बाद पुलिस ने ये बोला है कि मिस्टेकनली हमने ये कर दिया, यानी कि हम किसी और को टारगेट कर रहे थे लेकिन मिस्टेकनली हमने इनको मार दिया। आप एक इंसान की जान ले चुके हो और आप उसको एक मिस्टेक बुला रहे हो, this is outrageous. को Arshad Sharif के बारे में थोड़ा सा जान लेना चाहिए। ये pakistan के जर्नलिस्ट थे फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसा मैं बता चुकी हूँ, और इमरान खान के बेहद खास सपोर्टर रहे हैं ये। बाकी जो Shehbaz Sharif हैं उनके काफ़ी खिलाफ रहे हैं और जो pakistan की आर्मी है उनके भी काफ़ी खिलाफ। अगर हम सिंपल शब्दों में कहें, इमरान खान के लिए Arshad Sharif एक एसेट थे। इन्होंने फिलहाल में ही pakistan को छोड़ दिया था क्योंकि ये ये बोलने लगे थे कि pakistan में इनकी लाइफ को खतरा है। चूंकि ये बहुत ज़्यादा ओपनली क्रिटिसाइज करते थे पाकिस्तानी गवर्नमेंट को और जितना कि pakistan में करप्शन हो रहा है उस चीज़ को, pakistan की आर्मी को, और वो और कैसे पाकिस्तानी आर्मी, pakistan की गवर्नमेंट जो Shehbaz Sharif वाली है, ये कैसे terrorist organisation से अपने संबंध रखते हैं, कैसे ये मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, कैसे करप्शन होता है, ये सब के बारे में शरीफ खुले में बात करते थे, ओपनली बात करते थे, जिसकी वजह से इनको थ्रेट आने शुरू हो गए थे pakistan में। इसीलिए इन्होंने pakistan को छोड़कर ये कीनिया में आ गए। कि कीनिया में आने का इनका एक और रीज़न था, वो मैं थोड़ी देर में बताऊंगी। इनको शूट करने के बाद कीनिया पुलिस ने ये बोला कि जैसी कार में Arshad Sharif बैठे थे, हम सिमिलर कार की सर्च कर रहे थे क्योंकि एक चाइल्ड किडनैप हुआ था और उसी के केस में हम जो कल्प्रिट है उनको ढूंढ रहे थे और उनको शॉट डेड करना था। और इसी चक्कर में जब शरीफ की कार नहीं रुकी तो हमने उस पर काफ़ी ज़्यादा फायर करे और उसी फायरिंग में ये मारे गए, जो कि हमारी तरफ से एक मिस्टेक हुई है। अब जैसा कि मैंने बताया, इमरान खान के बेहद खास सपोर्टर रहे हैं Arshad Sharif, इसीलिए इनकी मौत के बाद इमरान खान ने ट्वीट करा कि इनके मर्डर से पता चलता है कि जो भी करंट गवर्नमेंट के खिलाफ, जो पावर में है उनके खिलाफ आवाज़ उठाएगा, उनको क्रिटिसाइज करने की हिम्मत करेगा, उनको ही ये सरकार अपना निशाना बना लेगी और मार देगी। अब अगर हम लेटेस्ट रीजंस की बात करें जिनकी वजह से Arshad Sharif को मारा गया है, जो कि अनुमान लगाया जा रहा है, देखो Arshad Sharif एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज करने वाले थे नेटफ्लिक्स पर जिसका नाम है बिहाइंड क्लोज डोर्स, और ये बेसिकली pakistan में जो करप्शन होता है उसके ही रिगार्डिंग थी। pakistan की यानी कि Shehbaz Sharif की गवर्नमेंट जैसे लिंक्ड है आर्मी जैसे लिंक्ड है करप्शन से, मनी लॉन्ड्रिंग से, terrorism से, वो सब इस डॉक्यूमेंट्री में दिखाया जाने वाला था। और ये इस डॉक्यूमेंट्री को काफ़ी जल्दी रिलीज़ भी करने वाले थे। इस डॉक्यूमेंट्री का ऑलरेडी जो ट्रेलर था वो आ चुका था यूट्यूब पर भी Arshad Sharif के चैनल पर। और ये डॉक्यूमेंट्री भी एक खास वजह है जिसकी वजह से कीनिया में गए थे Arshad Sharif, क्योंकि कीनिया एक काफ़ी करप्ट कंट्री है, वहाँ से जो इलीगल काम है वो बहुत ज़्यादा इजीली हो जाते हैं। इसीलिए इस डॉक्यूमेंट्री में और क्या-क्या ऐड हो सकता है और यही इन्वेस्टिगेट करने के लिए भी Arshad Sharif कीनिया में थे। Shehbaz Sharif की गवर्नमेंट के सामने एक चैलेंज थे Arshad Sharif. दूसरा चैलेंज जो Shehbaz Sharif की गवर्नमेंट के सामने फिलहाल में ही आया है, pakistan, मैंने कुछ दिनों पहले वीडियो बनाई थी कि pakistan के पीएम अब पाँच साल के लिए, अ, कंटेस्ट नहीं कर सकते कोई भी इलेक्शन, लेकिन अब वो कर सकते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको अनुमति दे दी है। आपको ऑलरेडी पता है इमरान खान के साथ pakistan की बहुत बड़ी पॉपुलेशन है। दूसरा, अगर ये डॉक्यूमेंट्री रिलीज हो जाती तो ऑब्वियसली Shehbaz Sharif गवर्नमेंट और pakistan की आर्मी का एक ऐसा चेहरा दिखता लोगों को जो वो छिपाना चाहते हैं, नहीं दिखाना चाहते, और जिससे कि इमरान खान को एक और एज मिल जाती और वो इजीली इन इलेक्शंस को जीत सकते थे। इसीलिए बोला जा रहा है कि Arshad Sharif को टारगेट करा है, अ, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने, क्योंकि वो एक चैलेंज बन गए थे वहाँ की गवर्नमेंट के लिए और उनका खुलासा करने वाले थे वो अपनी डॉक्यूमेंट्री के जरिए। अब ऐसा नहीं है कि ये डॉक्यूमेंट्री अब रिलीज नहीं होगी, हो सकती है, बट डिले होगा, ये एकदम तय है। अब क्योंकि Arshad Sharif का एक हाई प्रोफाइल केस बन चुका है और चारों तरफ से प्रेशर आ रहा है pakistan पे कि सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन करी जाए इस केस में और क्यों उनका मर्डर हुआ है, किसने करा है। यूएस ने भी इवन बोल दिया है कीनिया को भी कि एक ट्रांसपेरेंट प्रोब करी जाए इस किलिंग में, क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, क्योंकि एक जर्नलिस्ट को ऐसे मारना सही नहीं है, ये freedom of speech, freedom of expression के खिलाफ है। फिर Shehbaz Sharif ने भी ट्वीट करते हुए बोला कि हमें बेहद दुख है Arshad Sharif की मौत का और हम रिक्वेस्ट करते हैं कीनिया की गवर्नमेंट से कि एक ट्रांसपेरेंट और फेयर इन्वेस्टिगेशन हो इस केस में, और प्लीज़ हमें प्रॉमिस करिए कि आप जल्द से जल्द उनकी जो बॉडी है वो pakistan में भेजेंगे। देखो, भले ही Arshad Sharif की डेथ हो गई हो, लेकिन इस डेथ के बाद भी, इस इंसिडेंट के बाद भी pakistan की काफ़ी एक बड़ी पॉपुलेशन इमरान खान के सपोर्ट में आ सकती है, क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंट्री का खुलासा है ये बेसिकली अभी न्यूज़ में ज़्यादा फ्लैश होगा उनकी मौत के बाद। तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हिट इलेक्शंस रहेंगे आने वाले Shehbaz Sharif के लिए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत बड़ी पॉपुलेशन इमरान खान के साथ है और इस इंसिडेंट के बाद शायद और ज़्यादा जनता इमरान खान के साथ जुड़ जाए। So this was the news for you guys. I hope you loved it. If you did, please give it a thumbs up and subscribe to my channel, and I'll see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.